हेलो बच्चों, सभी को गुड मॉर्निंग और सभी प्यारे बच्चों को जय माँ सरस्वती। तो आज हम फिर से आप सभी लोगों के लिए सुबह सुबह पाँच बजे लेकर आ चुके हैं आपका अपना कैप्सूल क्लास। और आज के इस कैप्सूल क्लास में जैसा कि मैंने आपको बताया है, जो परीक्षा में एग्जाम्स में बार बार टॉपिक्स आते हैं उसको हम लेके चल रहे हैं। तो आज के इस कैप्सूल क्लास में एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाला फैराडे का नियम हम लेके आए हैं। फैराडे का नियम क्या है, कितने प्रकार का होता है, ये पूरी चीज़ें इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे। और साथ में लास्ट में हम जो क्वेश्चन भी इससे पूछे जाते हैं एग्जाम में उसको भी कनेक्ट करेंगे। ध्यानपूर्वक देखोगे, एग्जाम के लिए इस वीडियो से दो से पाँच नंबर आपके मुट्ठी में हो जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले फैराडे के बारे में जानते हैं। देखो, फैराडे ने क्या किया, वैद्युत अपघटन से संबंधित दो नियम दिया। फैराडे ने विद्युत अपघटन से संबंधित कितना नियम दिया, दो नियम दिया। विद्युत अपघटन क्या होता है आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा, यह बहुत ही अच्छे से फिगर में कि भैया यहाँ पे एक एनोड होता है और एक कैथोड होता है, उसको बैटरी से लगा दिया जाता है, है ना। तो नीचे विद्युत अपघट्य विलयन में डाल के विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। तो यहाँ पे विद्युत अपघटन की प्रक्रिया होती है। इसमें जो विद्युत अपघट्य में धनायन होते हैं वह कैथोड के साइड जाते हैं और ऋणायन जो होते हैं वह एनोड के साइड जाते हैं। जैसे मान लो आपने इस विलयन में हमने NaCl डाला है, क्या डाला है, NaCl डाला है। तो यह Na plus जो है इसमें ये कहाँ जाएंगे, कैथोड के साइड जाएंगे, और Cl minus जो है कहाँ जाएंगे, एनोड के साइड जाएंगे, है ना। Na plus कहाँ जाएंगे भैया, ये कैथोड पे जाएंगे, है ना, कैथोड पर जमा होते हैं। और Cl minus कहाँ जमा होते हैं, तो एनोड पर जमा होते हैं, एनोड पर जमा होते हैं। यह प्रक्रिया जो होता है विद्युत अपघटन होता है, इसे कहते हैं विद्युत अपघटन। फैराडे बाबा ने दिमाग लगाया, उन्होंने कहा भैया ये बताओ कितना जमा होते हैं। अगर मान लो हमने यहां पे बैटरी से पांच एम्पियर की धारा लगा दिया, लो जी हो गया, है ना। मान लो पांच कुलाम आवेश लगा दिया, ठीक है, तो भैया इस पे कितना NaCl जाके बैठेंगे, कै गो बैठेंगे बताओ। यह बात Na कौन बताया, फैराडे ने बताया कि कितने आके इस पे बैठते हैं, है ना। और ये प्रथम नियम में बताया उन्होंने। क्या बताया, ध्यान से समझना, फैराडे का प्रथम नियम। फैराडे के प्रथम नियम में इन्होंने बताया कि विद्युत अपघटन के प्रक्रिया में प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाले पदार्थ की मात्रा, विद्युत अपघटन अपघटन की प्रक्रिया में प्रक्रिया में प्रत्येक इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड पर पर मुक्त होने वाले, मुक्त होने वाले होने वाले जो पदार्थ की मात्रा होती है, पदार्थ की मात्रा, है ना, प्रवाहित प्रवाहित आवेश के क्या होता है, समानुपाती होता है। अच्छा जी, ये पहला नियम उन्होंने बताया। देखो ये कुछ नियम उयम नहीं है, नियम उयम समझोगे कबो नहीं याद होगा, इसको हमारे तरीके से समझो। ये बताओ आपके परीक्षा में नंबर कब ज्यादा आएगा, कब ज्यादा आएगा बोलो यार कमेंट में। जब पढ़ोगे ज्यादा, है ना, जब पढ़ोगे ज्यादा तो नंबर ज्यादा आएगा। वही बात तो यहाँ पे फैराडे ने भी बताया, फैराडे ने भी वही बात बताया कि भैया इन दोनों इलेक्ट्रोड में यहाँ पे जो कैथोड पर एनए जा रहा है, इस कैथोड पर एनए की मात्रा कब अधिक होगी, कब अधिक होगी। इन्होंने क्या बताया, इस एनए की मात्रा जो है यहाँ पे जो एनए जा रहा है, या एनए की मात्रा कब अधिक होगी, जब इसमें विद्युत धारा ज्यादा प्रवाहित करोगे। जितना धारा लगाओगे उतना एनए प्राप्त होगा। ये कुछ नियम है क्या? नहीं नियम है भाई, सीधी सी बात है, जितना पैसा लगाओगे उतना आपको पैस-, चीजें प्राप्त होंगी, है ना। अब जितना ज्यादा पैसा लगाओ उतना बढ़िया गाड़ी प्राप्त होगा। कम पैसा लगाओगे स्प्लेंडर हुर हुर वाली मिलेगी जो हम चलाते हैं। ज्यादा पैसा लगाओगे तो भैया ज्यादा बड़ी गाड़ी मिलेगी। कौन सी? अब तो जानते हो के टी एम आर एक पांच वाला गाड़ी, आर एक पांच वाली गाड़ी जानते हो, आर वन फाइव है ना, उसको एक पांच कहा जाता है, है ना। ये जो कि भाई क्या ही बताएं, और बहुत बुलेट सुलेट मिलेगा, ज्यादा पैसा लगाओगे तो ज्यादा बड़ी चीज मिलेगी। और लेकिन एक बात याद रखना, हमारी इस बार जो टॉपर बनेगा ना उसको तो हम देंगे भाई बाइक, है ना। लेकिन मेहनत करना आप सभी लोग, देखता हूं कौन लेता है बाइक, बस मुझे यही देखना है, है ना। तो भैया जितना ज्यादा यहाँ पे आप धारा लगाओगे उतनी ही ज्यादा मात्रा प्राप्त होगी। फैराडे का प्रथम नियम यह कहता है। कभी भूलोगे क्या एग्जाम तक? नहीं भूलना है एग्जाम तक। क्या है भैया फैराडे का प्रथम नियम? आसान है। विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर प्राप्त होने वाली, मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा प्रवाहित आवेश के समानुपाती होती है। यानी इसको लिखना है तो क्या लिखोगे भैया, अगर ये डब्लू पदार्थ की मात्रा है, क्यू आवेश है, तो W is proportional to Q हो जाएगा। अब देख लो यहाँ पे ये प्रोपोर्शनल का चिन्ह है, इसको हटाना है तो हटाएंगे कैसे, W is equal to यहाँ पे Z नाम का एक नियतांक लगाएंगे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, विद्युत, विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहते हैं, तुल्यांक कहते हैं। इसे कहते हैं विद्युत रासायनिक तुल्यांक। W is equal to Z Q, ये हो जाएगा विद्युत रासायनिक तुल्यांक। अच्छा सर, ये तो बात मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ गई है कि विद्युत रासायनिक तुल्यांक क्या है, कैसे चीजें चल रही हैं। अच्छा, थोड़ा थोड़ा समझ में आई है, इतना मेहनत करने के बाद मारेंगे सही हो जाओगे आप सभी लोग। पूरा समझना चाहिए आपको, इतना चिल्लवा दिया आप, हाँ गाड़ी भी देने की बात मैंने बोल दिया भाई पढ़ो मेहनत से, फिर भी थोड़ा थोड़ा समझ में आई है। अच्छा जी, आप लोग जानते हो क्यू जो है यहाँ पे क्या है, क्यू क्या है, ये देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे ध्यान देना, ये है आपका, एक मिनट इसको कलर मैं यहाँ पे कौन सा रखूं, हाँ, ये है आपकी पदार्थ की मात्रा, डब्लू क्या है, पदार्थ की मात्रा है, है ना, और क्यू क्या है, आवेश है, ये चीजें हैं, है ना, आवेश है। और आप लोग जानते हो चैप्टर वन में पढ़े हो क्यू आवेश इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू आवेश इज इक्वल टू क्या होता है, चैप्टर वन में पढ़े हो फिजिक्स के, क्या होता है, आई इंटू टी होता है, यही होता है ना, क्यू आवेश इज इक्वल टू, आवेश इज इक्वल टू आवेश, है ना, आवेश इज इक्वल टू क्यू आवेश is equal to I into T होता है, है ना, आई इंटू टी होता है, है ना, आई इंटू टी, ये आवेश इज इक्वल टू होता है, है ना, आवेश is equal to I into T होता है। ये तो फार्मूला सबको पता है, ठीक है सर, पता तो है हमको, कोई दिक्कत नहीं है, बस आप आगे बताओ। आगे यही है कि W is equal to एक नया सूत्र बन जाएगा, Z, अगर Q का मान यहाँ पे I T रखोगे तो I T ये सूत्र बन जाएगा, Z I T ये सूत्र बन जाएगा, ये Z I T सूत्र बन जाएगा, है ना। ये आपकी फैराडे का प्रथम नियम होता है, है ना, ये फैराडे का प्रथम नियम है। जी सर, फैराडे का प्रथम नियम, हाँ प्रथम नियम है, फैराडे का प्रथम नियम है यह। कोई दिक्कत है, भूलोगे क्या एग्जाम तक? मैं कह रहा हूं ये पक्के क्वेश्चंस हैं, तैयार कर लो, और मैं जिस तरीके से याद करा रहा हूं याद कर लो, कुछ है नहीं, जितना धारा लगाओगे उतना पदार्थ की मात्रा प्राप्त होगी। दूसरी बात, दूसरी बात यहाँ पे फैराडे का द्वितीय नियम, ये भी अलग किस्म का नियम है। इन्होंने कहा अगर बैटरिया में समान धारा समान समय तक प्रवाहित करोगे तो जो पदार्थ की मात्रा होती है ना, वह उसकी तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है, है ना। अगर समान धारा समान समय तक प्रवाहित करोगे, है ना भैया, समान समय, समान, है ना। अब देख लो भाई, मैं आपको एक बात बताता हूं लिखने से पहले, आपको भी समान समय मिला है, समान समय मिला है ना, जितना टॉपर को मिला था शुरू से पढ़ने के लिए, आपको भी उतना मिला है समान समय, और सिलेबस भी समान है।
चैप्टर भी समान है, लेकिन वो टॉपर बनता है, आप टॉपर नहीं बनते हो। क्यों? क्यों? क्योंकि आपने ध्यान से पढ़ते नहीं हो, मेहनत नहीं करते हो। वो दिन रात एक करता है, आप मस्तीबाजी में एक करते हो, है ना। वो सोचता है कि हमें अपने घर वालों का नाम आगे बढ़ाना है, अपना नाम रोशन करना है और अपने घर वालों के, अपने मम्मी पापा जो पसीना बहा बहा के पैसे दे रहे हैं पढ़ने के लिए, उनको लिए कुछ करना है। वो सोचता है बच्चा, लेकिन आप नहीं सोचते हो। सोचते तो ऐसे टाइम पास करते जैसे करते हो आप लोग, साठ देखते हो, रील देखते हो, ऐसा तो नहीं करते। सोचते तो, सोचते तो करते नहीं करते आप, कभी नहीं करते आप, कभी नहीं करते, है ना। कभी करते आप नहीं करते आप, है ना। वही बात है। यहां पे क्या बंदा कह रहा है, समान धारा समान समय तक प्रवाहित होती है तो पदार्थ की मात्रा जो होती है ना उसके तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है। जो तुल्यांकी भार है ना वो समझ लो मेहनत है भैया। समान पैसा मतलब समान समय दिया जाए, समान आपको सिलेबस दिया जाए, तो उसके बाद जो नंबर प्राप्त हो रहा है वह आपकी मेहनत के प्रोपोर्शनल होगा। बस यही समझ सकते हो इस नियम को, है ना। दिमाग में भूलोगे नहीं ना, है ना। क्या लिखोगे यहाँ पे भैया, यदि देखो एकदम दिमाग में सेट कर लो ताकि एग्जाम टाइम में रिवीजन करने की जरूरत ना पड़े। यदि समान धारा परिपथ में, परिपथ में समान समय तक प्रवाहित किया जाए तो, समान धारा समान समय तक परिपथ में प्रवाहित किया जाए तो प्राप्त मुक्त, मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा, मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा, है ना, प्रवाहित, है ना, पदार्थ की मात्रा किसके समानुपाती होती है, रासायनिक किसके समानुपाती होती है, मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार के समानुपाती होती है, होती है, समानुपाती होती है, है ना, ये होता है। यानी समान धारा, समान धारा मतलब आई और टी समान होगा, तो पदार्थ की मात्रा W जो होगी ये प्रोपोर्शनल होगी किसके, तुल्यांकी भार E के प्रोपोर्शनल होगी, है ना, ये होगी, ये हो जाएगी, है ना। अगर मान लो दो, दो सेल हो, दो इलेक्ट्रोड हो, दो इलेक्ट्रोड के लिए क्या होगा बताओ, W one upon W two is equal to E one upon E two हो जाए, है ना, ऐसे हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। और आपको ये बात पति है, पति है या नहीं पति है बताओ, पति तो है। ई वन इसको लिख सकते हैं E one upon E two is equal to W के यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, Z one I T upon Z two I T. ऐसा क्यों sir, Z one I T कहाँ से, ये I T मतलब समान धारा समान समय तक दोनों में जा रहा है, इसलिए दोनों का वैल्यू समान होगा। ये दोनों का वैल्यू क्या होगा, समान होगा, क्योंकि समान धारा समान समय तक दोनों में जा रहा है उतना, है ना। तो यहाँ पे क्या बचेगा, E one upon E two is equal to Z one upon Z two, ये बचेगा, ये बचेगा यहाँ पे, ये बचेगा यहाँ पे E one upon E two is equal to Z one upon Z two, ये बचेगा यहाँ पे, यही बचेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं बचेगा। क्या बात है, समझ में आई आपको कि नहीं समझ में आई? एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना सभी लोग। आ गई बात समझ में ना? चलो जी भाई ठीक है, ये हो गया फार्मूला, ये हो गया फैराडे का नियम। कुछ याद करना पड़ा? नहीं करना पड़ा होगा। चलो भाई कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, जरा मुझे बताओ, ये क्वेश्चन बताओ मुझे, फैराडे, फैराडे का विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित है किससे बताओ? धनायन तथा के परमाणु क्रमांक के, विद्युत अपघट के समतुल्य भार के, ऋणायन के परमाणु भार के, धनायनों के वेग के। तो भैया किसके है बताओ, किसके? तो आप बता सकते हो ना, विद्युत अपघट के समतुल्य भार से, तुल्यांकी भार के समानुपाती है, मतलब विद्युत अपघट के समतुल्य भार के समानुपाती है, है ना। ये लिख सकते हो, ऑप्शन नंबर ख सही हो जाएगा। ओहो हो हो, एक क्वेश्चन सर, एक क्वेश्चन होमवर्क मैं देता हूं भाई, ये बता दो, सबसे आसान क्वेश्चन है। आज ही मैंने चिल्ला चिल्ला के बताया कि भैया विद्युत अपघटन का नियम किसने दिया था। इसमें भी देखते हैं कितने लोग सही करते हैं। अपने नाम के साथ में सभी लोग आंसर देना, नेम और उसके बाद आंसर देना। मैं देखना चाहता हूं सही देते हो या गलत देते हो, ठीक है।
और हाँ, आप सभी लोगों को मैं एक बात और बता देना चाहता हूँ, अगर आप 2025 में बोर्ड परीक्षा देना चाहते हैं तो आप सभी लोगों के लिए ज़बरदस्त जिस बैच का सबको इंतजार होता है, जो टॉपर्स देते हैं, है ना, लास्ट टाइम में एकदम क्विक रिवीजन वाला वह शुरू हो चुका है, क्रैश कोर्स, है ना, जिसका नाम वरदान है। वाकई में यह वरदान होगा आप सभी की बोर्ड परीक्षा के लिए और आगे की ज़िंदगी के लिए। सच में देख लेना एक मिनट, क्यों? क्योंकि भैया इसमें आपको क्विक रिवीजन कराया जाएगा। अगर आप चैप्टर्स नहीं पढ़े हो, कुछ भी नहीं पढ़े हो ना, इस बैच में आ चाहते हो तो आप क्विक रिवीजन के जरिए हर चैप्टर का रिवीजन कर सकते हो। रिवीजन के साथ में हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लासेज इसमें कराई जाएंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लास कराई जाएगी, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लास लाइव कराई जाएगी, ठीक है, और live doubt class, class notes का पीडीएफ, वन शॉट रिवीजन क्लासेज, ये सब चीज़ें आपको इसमें दिया जा रहा है। मॉडल पेपर, गेस पेपर, पिछले पाँच साल क्वेश्चन पेपर, ये सब चीज़ें आपको इसमें प्रोवाइड की जा रही हैं ताकि आप टॉपर बन जाओ। और ये बैच स्टार्ट होने जा रहा है और अब दिसंबर तक आपका इसमें सिलेबस विद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में क्रैश तरीके से एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को पढ़ा के हम कंप्लीट करेंगे। बस आपकी मेहनत अगर रह गई इस बैच के साथ ना तो आप टॉपर बनोगे। अच्छा, इस बैच की फीस कितनी है सर ये बता दो। फीस बैच कल ही स्टार्ट हुआ, इसका फीस सात सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन अभी आप ज्वाइन करोगे तो नहीं देना होगा सात सौ निन्यानवे रुपये, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आप इस बैच को ज्वाइन करके अपनी तैयारी को ज़बरदस्त कर सकते हो तीन सौ निन्यानवे रुपये में, एकदम एक क्वालिटी का, ठीक है। और हाँ, इस बैच के साथ में आपको फ्री भी कुछ मिल रहा है। क्या क्या इस बैच के साथ फ्री मिलेगा? तो जो शिखर वन बैच फुल कोर्स है जिसमें पूरा डिटेल में पढ़ाया गया वो फ्री मिलेगा। वरदान 2.0 बैच, सॉरी शिखर 2.0 बैच जिसमें पूरा फुल मिलाया पढ़ाया गया वो भी फ्री मिलेगा। साथ में आपको स्पोकन इंग्लिश, मैंने कहा ना आपके लिए वरदान है बोर्ड परीक्षा के लिए और आगे के लिए भी। तो बोर्ड एग्जाम के बाद इसमें आपको स्पोकन इंग्लिश की क्लासेज भी दी जाएंगी जो कि आपके लिए इसी तीन सौ निन्यानवे रुपये में सब चीज़ें हैं। भाई मेहनत यहाँ पे कराया जाता आपको पता है, ज़बरदस्त तरीके से नंबर लाने के लिए आप सभी लोग बैच को ज्वाइन करके अपनी तैयारी को ज़बरदस्त कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सभी को जय माँ सरस्वती।